नमस्कार दोस्तों, YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के लिए आप vashikaran करना चाहते हैं, यदि आप अपने प्रेमी को वश में करना चाहते हैं या प्रेमिका को वश में करना चाहते हैं या अपने पति को वश में करना चाहते हैं या अपनी पत्नी को वश में करना चाहते हैं, तो यह है 3 शब्द अगर आपने बोल दिया तो वह जिंदगी भर आपका गुलाम बनकर रहेगा। दोस्तों, यदि आपने सोते समय 3 शब्द ये बोल दिया तो वह स्त्री हो या पुरुष हो, वह आपके बिना रह नहीं पाएगा, आपके बिना तड़प उठेगा, आपसे बात किए बिना रह नहीं पाएगा। दोस्तों, यह बहुत ही महाशक्तिशाली 3 शब्द हैं। यह शब्द सोच समझकर ही बोलें। यदि आपको स्त्री पुरुष किसी को आप अपने वश में करना चाहते हैं और उम्र भर के लिए वश में करना चाहते हैं, आप उसके लाइफ पार्टनर बनना चाहते हैं, तो यह उपाय टोटका आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। यदि आप किसी अनजान व्यक्ति के ऊपर करते हैं तो यह vashikaran नहीं हो पाएगा। दोस्तों, यह vashikaran उसी के ऊपर हो पाएगा। अपने प्रेमिका के ऊपर वश में कर सकते हैं या अपने प्रेमी को वश में कर सकते हैं या अपने पति को या पत्नी को। दोस्तों, कभी कभार क्या होता है, प्रेमी प्रेमिका के बीच में लड़ाई झगड़ा हो जाता है, पति पत्नी में लड़ाई झगड़ा हो जाता है, तो उसको आप अपने वश में करना चाहते हैं, आपकी बात माने आपका पति यदि किसी पराई स्त्री की तरफ आकर्षित हुआ हुआ है या आपका प्रेमी किसी थर्ड पर्सन, किसी लड़की के वश में हो चुका है, वह आपसे बात बिल्कुल करना पसंद नहीं करता, आपका नंबर ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया है, तो यह छोटा सा उपाय आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। सबसे पहले YouTube channel को लाइक और सब्सक्राइब करना जरूरी होगा। तो आपको किसी भी रात को सोते समय आपको क्या करना है, आपने अपने पति का या प्रेमी का, जिसके लिए आप वश में करना चाहते हो, जिस इंसान को वश में करना चाहते हो, उसका नाम 11 बार बोलना है और उसका चेहरा अपने दिमाग में लेके आना है। जब दिमाग में चेहरा आप आ जाएगा तो उसके बाद में ये एक मंत्र सिर्फ 3 बार बोल दें। मंत्र है ओम भगवते वश वश करूं चय करूं स्वाहा। इस प्रकार से आपको मंत्र 3 बार बोलना है। यदि आपने यह मंत्र 3 बार और उस लड़की या लड़के का चेहरा अपने दिमाग में लेकर आएंगे तो यह vashikaran अटल है। इस vashikaran का कोई तोड़ नहीं होगा और यह उम्र भर के लिए वह इंसान आपके वश में हो जाएगा। तब अपना काम मन चाह काम करवा सकते हैं। यह stri sambhog vashikaran mantra है। यह बहुत ही पावरफुल मंत्र है। दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद दोस्तों।